एलो स्टुरेंट्स एक फिर मैं आप लोग के सामने आपने कुछ कंटेंट के साथ कुछ टॉपिक के साथ यहां पे आप लोग के साथ जुड़ा हुआ हूँ तो हमने पिछले पिछले वीडियो में हमने बात कर रहा था ओवर्वीव ऑफ क्लास, 10th, Math Subjects के सारे चैप्टर, सारे टॉपिक के वारे में ओवर्वीव करा था हमने कि कोन से चैप्टर से, कोन-कोन से चैप्टर मिलके कितने माक्स के कोशन्स आउट करते हैं तो हमने इन सारी बातों पर बात किया था, इन सारे चीजों पर हमने बात की थी कि हमने देखा था कि कितने यूनित होते हैं, यूनित में कौन-कोन से चैप्टर से कितने माक्स के कोशन्स आते हैं तो इन ही पर हमने बात की थी पिछली वीडियो के तो आप लोग पिछली व पॉर्मेट समझ में आ जाता है, लेकिन इनिशियल चीज़ों स्टार्टिंग कोई होता है उसे हमें बहुत बहुत अच्छे तरीके से हमाले समझ में भी आता है, हम चीज़ों को अच्छी तरीके से कवर करियाते हैं, तो इसके फर्स्ट वीडियो जरूर देखेगा आप, तो इसमें number system में हमारे पास जो chapters आते हैं, वो है real number according to slavers of tenth class, tenth class के math के slavers के according, हमारे पास number system में सिर्फ एक chapter include होता है जिसका नाम है real number, और real number पे हम बात करेंगे इसी के अंदर, तो मैं numbers की बात आई, जहां तरक numbers, numbers की बारे में बात करकें हैं तो बहुत सारे number हैं, कुछ नेजर से भी है, कुछ खुद हमने भी हमने दिये है, तो नमबर बहुत सारे है, बहुत सारे हैं तो इसलिए उन सारे नमबरों का Dividant किया गया है, उन इसलिए नमबरों का ऐन बाद धीनक्त किया गया है तो हम जाने हमे membro singular सा नंबर कि इसके hinter बाहरी करता है तो देखते हैं, नंबर सिस्टम है क्या, सिस्टम मतलब एक परनाली होती है, सिस्टम मतलब क्या होती है, एक परनाली, किसी चीज को? सि modeled शिष्टम मतलब परनािक किसी भी चीज को रखने का तरीका नम्बर सिस्टम मतलब की लूबर्स को रिपरजय करने का सेच्टम जो होता है वह हमारे कांब्ल सिप만 घंद्धा ऑसाइमारे पास बात करते हैं ale यह सिश्टम होते हैं, जैसे हम बात करते हैं, ओक्ता-चैनल-खाना सीश्टम और भी सारे बहुत सारे पढ़ना होता हैं बेसीजी हम इस पाद पे लिए आने लेंगे, इस पे डेसिमल सिस्टम, ठीक है, डेसिमल सिस्टम क्या अदर, तो मैं आपको बता दू एड़ा कि डेसिमल सिस्टम में कौन-कौन से नमबर, सबसे पहले कि नमबर अफ डिजिट से इसमें कितने होते हैं, नमबर अफ डिजिट्स होते हैं, 10, कौन-कौन से डिजिट होते हैं, हम उसके बारे में देख लेते हैं, जीरो से लेके, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, जिए उस लेके नाइन तक के जो हमारे पास डिजिश्ट होते हैं, वो डेसिमल सिस्टम में आते हैं, इन ही का इस्तेम में इसका यूज करते हैं, इसी का यूज होता हैं और binary में आप लोगों को पता रहा है कि मैंने कहा था आप लोगों से एक बात की हम जो भी चीज़े पहेंगे हमें जो भी चीज़े प्रोवाइड कियाती है according to book वगएर पर जो भी हमारी पास चीज़े दिया होती है जो नाम दिया होता है तो वह नाम हमें बहुत कुछ इंफरमेशन देता है मैं बार बार इस बात को रिपीट करूँगा ता कि आप लोग भी हर वर्ट के according अपना observation के लिए कर लें तो मैं बताते है कि DC मतलब क्या था 10 10 इस जीरो टू 9 टेन डिजिट्स हो जाएंगे और binary में देखें हो binary यह क्या है binary रिमारी मतलब आप्पलों को by by मतलब क्या होता 2 by मतलब 2 कोई में सब्सक्राइब हमें 2 तो दो नंबर क्यों से इसमें यूज किया जाते है जीरो और, 1 2 Decipes, Aukta आपको पता है Aukta क्या होता है Aukta मतलब होता है 8 नमबर दिजिस क्या eight zero से seven तक कर शिस्टेम होगा, हमारा क्या होगा, Aukta Decipes, Aukta system होगा, sorry Hexa आप लोगों को पता है, इसमें number of digits कितने होंगे, six होंगे तो मैं आप लोगों को बता का रहू ऑँ कि हम कैसे वर्ट दर चीज़들 को समझ पा है तो ये सारी बाती सिस्टम से तो हमें जिस सिस्टम के बाहता हुँ, हमारा बाती है ये बात हैं हमारे पास अभी इसाट कोई जेगिया नहीं है है हम इसके बारे के जब जरूरत होगी तो बात करेंगे लेकिन हम बात किरने हम पहते हैं decimal की decimal की तो हमें 0 से लेके 9 तक के numbers के बात करनी है decimal system की बात करनी है तो मैं इसका classification start करता हूँ तो सबसे पहली बात यह हमारे पास दो टाइप के सैक्स होते हैं उन्हीं दो टाइप के सैक्स सारे नमबर निकल का आते हैं जैसे हमारे पास पहला रियल नमबर रियल नमबर का सैट दूसरा इमेजिनेरी इमेजिनेरी नमबर का सैट रियल नमबर को से नमबर होते हैं रियल नमबर वो सारे नमबर जिसको हम नमबर लाइन पे रिपर्जेंट कर सकते हैं वो सारे नमबर वो सारे डिजिस्ट वो सारे बेसिमन जिसको हम नमबर लाइन पे रिपर्जेंट कर सकते हैं और पर इसी दिसी बात है कि number line पर हम पर इसी चीज़े करते हैं तो हम वो देखेंगे तो मैं इसको रिट देता हूं कि all digits which is represent on number line वो सारे digits जो हम number line पर represent कर देते हैं वो हमारा पर इसी चीज़े हैं वो बहुत अच्छे तरीके से 11 क्लास के टॉपिक हैं तो इमेजरी के अधर में बात करता हैं आप यह काल्पनिक काल्पनिक संख्या काल्पनिक संख्या से क्या मतलब होता है जो कल्पना हो जो रियर जिस इसके रियरिस्टिक वैल्यो कुछ नहीं हो जो सिर्फ कल्पना हो जिसे हम सिर्फ सोथ सकते हैं लेकिन उसको एपियर नहीं कर सकते हो उसको दिखा नहीं सकते हो उसको मतलब को निए रियरिस्टिक चीजें नहीं हैं वो कालग नहीं है तो इसको हम आई हैं से इनूट करते हैं इसमी बस आई हैं तो इसके बात एन आपे आपाइन करेंगे क्योंकि यी हमार आउट-उफनल? ठीक है तो बात करने हम हमारे पाश टापिसर गडिकला काल ता कि पहले रील नॉमबर तो आये बात करते हैं किसी है रील नॉमबर गी रील यूम् हिंदी में बोलते हैं वास्तविक वास्तविक संख्या देखिए मैं बोलता हो ना कि सारे वर्ड से पता चलता है रियल मतलब क्या तो वास्तविक संख्या जिसका वास्तव में अस्तित्व है वो सारे नंबर जिसका वास्तव में अस्तित्व है जिसका इस्तेवाल होता है वो हमारे क्या है, real number — जिसको हम लिख पाते हैं, बिंदेंग, समघते हैं तो वो हमारे सबैं होए, real number, वास्तव एक संख्या मतलब वास्तव में जिसका अस्तित्व इस दुन्या में है बहित रेते हुए, the hoe बास्तवर एक संख्या, real number अब देखते है real number कुल सा होता मैंने भी पता था कि regular numbers बो number होते हैं जो number line पर represented Dip कर सकते है number line में How to draw कर देता हूं यह हमारे पास?... एक number line हे मारे पास क्या है ? a number line number line परिख कुल कुल से number उते हैं यहां पर 2 , here. arrow एक कहें इसके राइड जलता हूं तो यह one तू three dot dot इसके जर्ष्ट में पीछे आता हूं, तो यह माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, यह भी डॉल डॉल डॉल, माइनस इंफिनिटी तक, तो मैं यहां पर लिख सकता हूं कि माइनस इंफिनिटी 2, प्लस इंफिनिटी, जो जाता है वो हमारे पास number line पर रिपर्जेंट होता है, तो हम देख लेते हैं क्या यही number होंगे क्या, तो नहीं, और भी कुछ है, जो इसके अनावा represent होगा, जैसे यहां पर अगर मैं यहां के बात करता हूं, तो यह 0.4, मैं यहां के बात करता हूं, तो 0.5, मैं यहां बात करता हूं, तो 0.5, मैं यहां बात करता हूं, तो 1.3, 1.5, य इसके बीच में आएंगे, जैसे एक और दो के बीच में, मैं यहां बनाता हूँ, one and two, एक और दो के बीच में कितने numbers आएंगे, यह तो सारे numbers हमारे पास complete numbers दिख रहे हैं, one and two, लेकिन इसके बीच में, कुछ numbers ऐसे भी हैं, जो number line पर represent होते हैं, जैसे मैं लिदू one point two, one point two one, one one point two two, two, two point one, two point two five, dot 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 dot, ऐसे बहुत साज, तो किसी भी दो complete numbers के पीच में, कितने numbers हो सकते हैं, infinite number हो सकते हैं, infinite, बहुत साज number, तो यह सारे numbers भी तो number line पर ही represent होंगे, तो मैं एक बात इससे कह सकता हूँ, कि हम जो बाते कर रहे हैं, कि वो सारे real numbers होंगे, जो number line पर represent कर होंगे, तो number line पर represent करने के दो तरीकिया हमें दिखे, दो चीजे, एक तो हमारे पास दिखने हैं, सारे complete number, complete number, और एक हमें ऐसे लग दिखे, ऐसे तरीके के जो decimals में गया है, जो point में गया है, जो decimal में गया है, तो यही से हम बात करके निकालते कि real number हम, real number है, इसे आप लि संख्या होती है, वो real number होता है, तो number line पर one, two, three, four, five, तो हमें clearly दिखता है, that is the complete, कोई दिखकर नहीं, लेकिन हर दो number, हर दो number के बीच में कुछ ऐसे भी numbers होते हैं, कुछ ऐसे हमारे पास digits होते हैं, जो point में आते हैं, जो decimal में आते हैं, जो 0.1, 0.2, 0.3, 1.1, 1.2, तो यह स रहरे numbers भी number line पर ही होते हैं, number line पर अगर यह सारे होते हैं, तो शुर में हमारे थाने, 2 type के number exist करते हैं दूसरा भी हमारे सामने इस तरीके कर दिखा है, तो मैं इसे बिता जेता हूँ तो यहां से हमने देखा कि हमारे पास रिएल नमबर में दो टैप के, एक तो हमारे पास decimal में decimal नमबर और दूसरा जो हमारे पास दिखा है वो integer दिखा है, क्या दिखा है? integers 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 मैं बता दो आपको कि decimal को कहते हैं हिंदी में हम लोग 10 मदब 10 मदब 10 मदब संख्या करते हैं और इसको हम लोग कहते हैं Purnang integer को क्या कहते हैं? तो चोज़ इस योर्स दोनों आपके लिए हिंदी साइट से वो बेस इंट्रोडेक्शन का बहुत अच्छे से फायदा उठा सकता है इसलिए में हिंदी में लोग लिख दे रहा हूँ तो जादा डिफेंस दे हिंदी इंगलिस में बस वर्स थोड़े से देखने हाँ पतर सब को सब कुश होता है बस हमें वर्स में थोड़ी से कंफ्यूजन गाता है हिंदी इंगलिस वहीं expel हो जाता तो चीजों को बहुत इजली drive कर सकते हैं आप लोग तो decimal और integer तो अभी दोनों के बारे में हम बहुत बात करेंगे ठीकर तो हमने अगी तक क्या देखा कि real number real number वो number होता है जो number line पर represent कौन-कौन से number हो सकते है वो हमने अभी दिखाया 1,2,3,4,5,6,7,8,9,2,10,11, infinite तक यह number तो हमने दिखते हैं लेकि कुछ ऐसे भी number होते हैं जो decimals में आते हैं जो दो number के पीछ में exist करते हैं 1.5, 1.6, 1.7, 1.76, 1.7, 1.67, तो यह सारे भी करते हैं विसका मतम्य होगी है हमारे पास decimal में और यह हमारे पास integer integer में हमारे पास कौन-कौन साएंगे minus infinity okay integers में हमारे पास कौन-कौन साएंगे 0, 1, 2, 3 9 यह तो minus 1 minus 1, minus 2, minus 3 यह सारे हमारे पास numbers integer में हैंगे decimal में तो हमारे पास point वाले number तो एक-एक करके हम इनको explain करते हैं पहले हम start करेंगे decimal decimal number क्या होता है decimal की बात करें हम तो जो point में कितने तरीके से represent होता है point में कोई भी number कितने तरीके से represent होता है वो देखना हमें तो मैं यहां पर बात करता हूं आपस कि अगर मैं यहां पर लिखने की गोश्श करूं तो हमारे पास जो one and first time हमारे पास जो represent करते जैसे मैंने करते 0.5 ठीक है अगर मैं बुस्वे तरीके से represent करता हूं इसको तो 0.4444 ऐसे कुछ number आएंगे जिस्तों जो infinite होगा जो रुके गाएंगे आता है आप 4 upon 9 का देखिया ना 4 upon 9 इसको जब divide करेंगे तो 0.4444 4 यह आएगा ठीक है और कुछ ऐसे number भी आते हैं जो repeat तो नहीं करते हैं लेगे infinite तरी आते हैं जैसे यहां तो मैं लेकरा हूं 0.12342567 तो हमने इन तीन टाइप के decimal के numbers हमारे पास होते हैं तो तीन टाइप हमने क्या देखा कि एक decimal तो इस तरीके से exist कर रहा है कि वह point के एक जिजिट बाद ही अपने आपको खतम कर लेता अपने आपको stop कर लेता उसके आँगे नहीं जाता दूसरे-टाप कर रहने यह देखा कि point के बाद वही number repeat कर रहा है वही number repeat कर रहा है लेकिन एक बात notice करने वाली यह है कि repeat तो कर रहा है लेकिन वो एक ही number से repeat कर रहा बारवर ठीक है और जो रुग नहीं रहा है चलता जा रहा है ठीक है तीसरा हमने देखा 0.1 हमने दीसरे में क्या देखा कि ये infinite तक तो जा रहा है लेकिन repeat नहीं कर रहा है तो ये सारी category हमारे पास decimals की है decimals तीन तरीके से रह सकता है number line पे decimals तीन तरीके से number line पे represent हो सकता है अब हम देखते हैं इन तीनों तरीके से क्या क्या देखता हैं तो हमारे पास decimal में देखते हम कौन सके हैं इसके भी दो पार्ट होते हैं दो पार्ट को है कि एक तो सबसे पहले हम लिखेंगे क्या टर्मिनेट टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग नम्बर है न, टर्मिनेटिंग नम्बर और एक होता है नोन टर्मिनेटिंग non-terminating तुम आपको बतातो है terminating और non-terminating में ज्या आपार होता है terminating वो होता है जिसे हम it can be it can be stop terminating का क्या मतलब है कि वो decimals के numbers ไar प्षया लिहेयर स्टृप कर सकते हैं decimal के बाद, point के बाद हम number को रोक पा रहे हैं वो हम रोक पा रहे हैं कि यहां हमारे पास किस में आता है non-terminating में o not terminating में non-terminating क्या होता है non-terminating वो नंबस होता है जिसको हम नहीं रोक पास है जो infinite तक जाएगा जो इंफाइनेट तक जाएगा लेकिन इसके भी दो इंफाइनेट तक यह भी जा रहा है इसके भी दो तरीके इसके भी दो पार्ट इसलिए क्योंकि इंफाइनेट तक तो यह भी जा रहा है और इंफाइनेट तक यह भी जा रहा है और यह कहा है कि नॉन टर्मिनेटिंग वह कि कि इंफानल तक तो जा रहा है। लेकिन क्या कर रहा है डिजट रीपीट कर रहा है। यहां पर देखिए, कि इंफांल तक तो जा रहा है लेकिन गा नंब्र रिपीट नहीं कर रहा है। तो मैं यहां पर लिकूं क benefits को नौ recapitinCup यह समझने वाली बात है बस इसको अच्छे से समझ जाईए आप बाग इस्तमाल तो आप अपने तरीके से में बताऊंगा इस्तमाल कैसे करते हैं बस आप लोगों को समझना तो मैंने कहा गा इट कैन भी स्टाफ जिसे हम रोख सकते हैं जो रोख सकता है उसे टर्मिनेट कहते हैं तो कौन सा रोख सकता है हम हमने एक लिखा 0.5 इसको रोख सकते क्यों कि यह तो इसमें आगा जी तो यह हमार पास क्या जागा 5 अपन कैन कोई दिखकर नहीं यहां से देखो रेपीटिंग में पहुन से नुमर आएगा 0.44444.5 इन फाइन जाए ठीक और नों रेपीटि है ठीक है अब यह बात तर्मिनेटिंग का मतलब जिसे रोक सकते हैं हमने रोका तो हमारे पास कुछ फॉर्म इस तरीके सा है 5 अपन 10 अब 5 अपन 10 आते ही हमारे पास दिमाग में एक बात बहुत अच्छी तरीके से आ जाता है कि 5 अपन 10 मतलब कि यह पी अपन क्यू के फॉ अपन 10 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 अपन P और Q का ओढ़ाए integer और, एक बहुत MOST IMPORTANT बात Q कभी भी 0 नहीं हो, इसका मतलब यह हो गया, कि denominator कभी भी 0 नहीं हो गा, गर एह बात यहाँ भी 0 नहीं है, तो अगर यह चीज इस फ़ं में आ सकता है, तो इसका मतलब यह हो गया है कि हम terminating को P upon Q के form में लिख सकते हैं, P Q जहाँ integer है बिलकुल है, Q 0 नहीं है, बिलकुल नहीं है, तो ऐसे ही number को पढ़ते हैं, हमारे दिमाद में एक definition आती है, किसकी? Rational number के definition क्या होती है? Rational number के definition simply यह कहता है कि a number, a number which is written in the form of P upon Q, जिसे हम P upon Q के form में लिख सकते हैं, अब P Q क्या होता है, इनकी जिए, वो ही हमारा क्या हो जाता है? Rational number, तो मैं आती हम पर एक सकता हूं कि a number, a number it can be, can be written in the form of P upon Q, where P Q, integers Q does not equal to 0, is called Rational number, बहुत अच्छी, क्या जाता है वो? Rational number होता है, इसका मतलब यह होती है, जो भी terminating है, terminating है, वो क्या है? Rational number है, कोई दिख कर लिए, इधर बात कर लेते हैं थोड़ा सा, repeating, repeating कर रहा है, अच्छा, repeat तो कर रहा है, ठीक है, in final तक जा रहा है, इसी इसमें बैठा हुए, लेकिन हम इसकी कुछ बातें, ऐसी करेंगे, जो यहाँ अगर follow कर देता है, इसको भी हम यहीं उठा कर देंगे, कैसे? देखते हैं, 0.444 है, अच्छा, अगर आप लोग 9th class में एक topic बढ़े होंगे, बार, बार वाले एक topic है, कि हम किसी भी repeating visit को break कर सकते हैं, किसी भी decimal के बाद किसी भी repeating visit को stop कर सकते हैं, तो हम क्या कर देते हैं? उसके उपर में क्या लगा देते हैं, बार जो भी विजिट रिपीट कर रहा हूँ, उस पे बार लगा देते हैं, बार लगाने जैसे बार लगाते हैं, तो कुछ ऐसा लिखते हैं यह कैसे होता है तो आपको 9 क्लास में है, आप लोग जानते हैं, नहीं तो मैं खुद बता दूँगा, अगर आपको कमें का जाना, किसा यह नहीं आता है, नहीं बता हूंगा, कोई दिखते हैं, 4 upon 9, इसे हम ऐसे लिखते हैं, अब देखो, बहुत अच्छी बात देखी हमें, 4 upon 9, 4 upon 9 दिख गया, इसका मतलब यह है, कि इसको भी हम कहीं न कहीं, P और Q, क्या है, इंटीजर है, 4 और 9 क्या है, इंटीजर है, और Q, 0 नहीं है, यह तो बहुत अच्छी बात होगे, यहां से, कि रेशनल नंबर की, जो डेफिनेशन है, वो डेफिनेशन, यहां पे मैच कर तो इसका मतलब यह हो चुका है, कि नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, और रिपीटिंग, जो हमारे पास सेट बनेगा, वो भी हमारा क्या होगा, रेशनल नंबर, इससे लिए पता चल चुका है, ठीक है, तो इसका मतलब यह भी क्या है, प्रॉप्रंस आएंगे वह हमारा क्या होगा रेशनल नमर होगा क्यूं क्यूंकि नॉन टर्मिनेट तो है लेकिन वह रीपीट होने के कारण उसे हम बाहर लगाके रोख सकते हैं बाहर लगाके जैसे ही रौगे हैं जो हम उसको प फिकल्स नहीं लिख सकते हैं It cannot be written in the form of P by Q, then it's called Irrational Number. It is called Irrational Number. It's very good to understand the story. It's said that if you have 100 meters, if you have 100 meters, if you have 100 meters, you will have water from 100 meters. If you have 100 meters, you will have water from 1,000 meters. So, deep vision, consistency, things you need to show. We need to know what we are talking about, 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 what we are talking about. So, these small things are different from the students. So, how are we talking about this? I said that this is P by Q in the form. This is a very good thing. If we can write P by Q in the form, we can write Rational Number. So, we have two parts divided by Rational and Rational. So, we have two parts divided by Rational and Irrational Number. So, in decimal, we have two parts. Rational and Irrational Number. So, I will write them here. So, I will write them here. Ok? Zoom and pause the video to not get down. If you can write them on video, I can write them. So I will write them down, I will write them down. Then, I will write them down to this one. Now, I will write them down to a combined format. How it is. अब मैं यहां पर कहा लिख सकता हूं की की टर्मिनेटिंग टर्मिनेटिंग एंड यहां बैसे लिख सकता हूं की जो नंबर रिपीटिंग एंड टर्मिनेटिंग हो जो भी नंबर रिपीटिंग और टर्मिनेटिंग हो तो वह हमारा क्या होता है रिपीटिंग एंड रिपीटिंग एंड नंबर रिपीटिंग एंड नं नं टर्मिनेटिंग अगर हमारे पास ऐसे चीज़े दिखते हैं तो हमीं सी वह किया देती हैं कि यह हमारे कौन सा नंबर होगा? और इरशनल नॉंबर, क्या हो गहा है? इरशनल नॉंबर तो मैं आप लोग आप पुरी बास देखते रहे अच्छी तरह के समझा लेता हूँ की डेसिमल में हमारे पास तीन तरिके के फार्मेट होते हैं कुछ numbers decimal के बार terminate हो जाता है कुछ number decimal के बार terminate नहीं होते हैं तो terminate जो होता है उसे पी वाइक्यू के form में हम लिख सकते हैं और जिसे हम पी वाइक्यू के form में लिख देते हैं वही हमारे क्या जाता है rational number और जिसे हम PY के form में नहीं लिख सकते हैं, उसे हम क्या कहते देते हैं? Irrational number, तो यहां से हमारे पास दू बारते rational और irrational number आ चुका है rational और irrational number आ चुका है ठीक है? तो अब नच्स आपिंए हमारा हम जाउस्ट इसका करेंगे आगा? सब नंबर नंबर में देखा कि वो सब नमबर रियल नमबर है जो नमबर लाइन पर एक्जिस्ट करता हूँ जो नमबर लाइन पर रिपरजन्ट हो सकता हूँ जया होता है हमारे पास रियल नमबर हमने देखा कि नमबर लाइन पर हमारे पास दो तरीके के चीजे एक्जिस्ट करता है एक तो हमारे पास complete नम ये तो हमने सिता इक सायद बना कां यह तो क्या नाम यह तू की जया को एऊ खर तो तो हमने क्या करा कि, कि decimal को हमने दो पार्ट में डिवाइड करा, एक हमारे पास terminating और एक non-terminating, terminating में वो नंबर्स आया हैं, जिसे हम समागत कर सकते, terminate का मत्तब ही होता है, कि जिसको हम रोख सके, जो रोख जाता है, तो हमने 0.5 गिया था, वो रुगाद हो से हमें terminating किया, term terminating में हमारे पास दो type के थे, एक जो, non-terminating में, एक था, जो repeat कर रहा था, लेकिन वो रोख नहीं रहा था, ठीक है, और दूसरा type यह था, कि वो रोख नहीं रहा था, और repeat भी नहीं कर रहा था, तो हमने देखा, कि जो terminate हो रहा था, वो, किसके definition को satisfied कर रहा था, वो, reasonable number के definition क satisfied कर रहा था, क्यों, p by q के form में वो, दिख रहा था, वैसे हमने देखा, कि non-terminating और repeating, वो भी rational number के definition को satisfied कर रहा था, तो इसलिए, और एक last बज़िया था हमारे पास, non-repeating, non-terminating, जो rational number नहीं था, जो rational number नहीं होता है, वो, irrational number होता है, that's it, तो हमने देखा, कि यह सारी बात ह हमने की, तो हमने देख लिया, कि repeating and terminating, यह दोनों कि सेट को indicate करता है, यह दोनों हमारे rational number को indicate करता है, और जो एक बच गया, non-repeating, non-terminating, यह हमारे irrational number को define करता है, तो हमने देख लिया rational number, हमारे पास बात यह हम पे ही है, integers की, तो इसके वारे classification हम next, वीडियो में करेंगे, ब बहुत सारे टाइप सम, explain करेंगे, बहुत सारी बात यह है, इसलिए तब तक आप लोग यह वीडियो देखिए, और next video की notification आपको मिलेगी, इसके लिए आपको थोड़ा सा active रहना पड़ेगा, subscribe कीजे, आपको notification मिल जाएगा, subscribe कीजे, और नए ने वीडियो और नए तरीके से चीजे सीखने को मिलेगी, ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही बाकी के हम next video बहुत जल्द ले करेंगे आप लोग के लिए, बहतर तरीके से, बहतर explanation के साथ, अभी चीजे सीखने की है, अभी हमारे पास इस start-up है, हम चीजों को बहुत आपको सीख सकते हैं, कहते हैं, पर ध्यान दो, तो फ्रोट्स अपने आप बढ़िया आए, वो यही जड है, जड पर सही से ध्यान देंगे, तो सब कुछ बढ़िया आएगा, तो इस पे हम बहुत बालेकी से ध्यान देंगे आराम से, तो आज के लिए इतना हैं, तो next video के लिए आप लोग जरूर कीजिएगा, ताकि आपको नौटिफिकेशन मिल सकें, आपके लिए, जब तक के लिए, बैबे, टेक लिए